दोस्तों जहां आपको TV इंडरस्टी में इतने सीरियल देखने को मिल रहे है वही इनके लिस्ट में एक नाम और जुनने जा रहा है जो है स्टार भारत के सीरियल आशाओं का सवेरा धीरे-धीरे से का जो की बहुत जल्द आपको देखने को मिलने वाला है जिसमें हमें भाव बिल्कुल ऑपोजिट है और इसलिए आज के हमारी इस वीडियो में हम आपको भावना के रियल लाइफ लोक से रूबरू कराने वाले हैं अगर जानना चाहते हैं आप भी तो चुड़े रहे हमारे साथ वीडियो के अंट तक पर उसे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक क बॉलिवड फिल्म हीरो हिंदुस्तानी से की थी जिसके बाद 2003 में सहारा पर आया एक मनुरंजन सीरियल किसे अपना कहीं से टेलिवीजन इंडरस्ट्री में इन्होंने अपना पहला कदम रखा और इस शो के जरीए ये काफी जादा फेमस भी हुई जिसके बाद उन्होंने 2005 में आया सीरियल वो रहने वाली महलों की में रानी मित्तल की भूमी का निभाकर तो सभी दर्शकों के दिलों में अपनी एक अलगी पहचान बना ली जिन्हें आज भी रानी के नाम से सभी पहचानते हैं जिसके बाद ये बड़ी देवरानी देखों मगर प्यार से और शक चोटी की ये जिसमें इनके बाल भी काफी जादा फैल रहे हैं और पुरानी से साड़ी पहने नजर आ रही हैं और सिफ माते पर एक छोटी से बिंदी लगाए हुए ये काफी जादा उम्र दराज लग रही हैं लेकिन असल जिंदगी में ये इससे बिलकुल अलग हैं जी ह ये रियल लाइफ में ये बहुत कम साड़ी पहने देखी जाती हैं बलकि इन्हे वेस्टरन ड्रेसे जी जादा पसंद है और इनकी खूपसूरती में इनकी स्माइल तो चार चांद लगा देती है और जैसे कि आप देख रहे हैं रियल लाइफ में इतनी जादा यंग है कि 49 साल के होने के बावजूद भी ये काफी ग्लैमरस लग रही है वेल दोस्तों आप रीना कपूर के इस रियल लाइफ लुक के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे और आप कितने एक्साइट है इनका नया सीरियल देखने के लिए आप अपनी राए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथी टीव इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसे तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें